Hello friends, I am Nisha. Nisha food crush में आपका सबका स्वागत है। आज मैं अपनी रसोई में बनाने जा रही हूँ मूंग दाल का हलवा, वो भी बिना भिगोए हुए दाल। झटपट बनने वाला ये हलवा है। ठंडियों में हर शादी पार्टी की ये जान होती है। हर बड़े हों बच्चे हों सबको बहुत पसंद आता है। इतना ये टेस्टी होता है कि बस मन करता है खाते जाओ, मन नहीं भरेगा, पेट भर जाएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। बहुत तो इनमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स लगेगा मैं आपको दिखा देती हूँ। बिल्कुल हलवाई स्टाइल बनाऊँगी, जैसे शादी पार्टी में बनता है बिल्कुल वैसा ही टेस्ट आएगा, उससे अच्छा आएगा क्योंकि वो आप घर पे बनाओगे अपने हाथ से। तो यहाँ पे मैंने मूंग दाल ली है एक कटोरी। इसे जो डस्ट है और पॉलिसी होती है जो भी इस पर, वो हम इसको तीन चार पानी से धुलकर निकाल लेंगे और इसको इस तरह से बनाएँगे ना कि लगेगा कि हाँ भिगो के ही हमने बनाया है। फ्लेवर के लिए एक कटोरी चीनी ली है और इस दाल को फ्रेंड्स तीन चार पानी से हमें धुल लेना है और एक कप हमने फुल क्रीम दूध लिया है। क्योंकि हम इसमें मावा यूज़ नहीं करेंगे तो इसलिए हमने एक कप फुल क्रीम दूध लिया है। आपके पास जो दूध हो आप वो ले सकते हैं। ड्राई फ्रूट लिए हैं काजू, बादाम और पिस्ता, अपने हिसाब से आप कम ज़्यादा भी कर सकते हो। और जितना हमने मूंग दाल ली है उतना ही हमें इसमें घी ले, लेना है, क्योंकि घी हलवाई भर भर के इसमें डालते हैं। जितना हम मूंग दाल यूज़ करेंगे उतना ही घी डालेंगे और इसका टेस्ट बिल्कुल अमेजिंग सा रहेगा, इतना टेस्टी रहेगा कि आपको बहुत पसंद आएगा। अब दाल को तीन चार पानी से हम धुल लेते हैं कि इसकी डस्ट निकल जाए और इस पर जो भी केमिकल लगा है वो भी निकल जाए। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं मैंने दाल को धुल लिया है। जब दाल धुलेंगे आप दो तीन पानी से तो जब तक पानी बिल्कुल साफ़ क्लियर ना निकलने लगे तब तक आप इस दाल को धुलना है, क्योंकि जब आप धुलेंगे एक दो पानी से तो ये इसमें वाइट वाइट सा झाग सा निकलता है। वो इस पर का केमिकल होता है जो लगाया जाता है इस पर पॉलिसी पॉलिश जिससे ये शाइन करती है, तो वो अच्छे से निकलना ज़रूरी है, तभी टेस्ट अच्छा आएगा। और यहाँ पर मैंने पंखे के नीचे एक कॉटन का कपड़ा बिछा लिया है, उस पर हम चार से पाँच मिनट इस तरह से दाल को इसका मॉइस्चर ख़त्म हो जाए तब तक हमें इसको रखना है, हल्का मॉइस्चर इसमें सूख जाए तो इस तरह से फैला लेना है। तो फ्रेंड्स जब तक दाल वो हो रही है, सूख रही है, तब तक हम यहाँ पर एक कढ़ाई में एक चम्मच देसी घी डालकर अपने ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा रोस्ट कर सकते हैं। रोस्ट करने से हलवे का टेस्ट और बढ़ जाता है। तो हल्का सा कलर आ गया है, अब हम इसे निकाल लेंगे। बिल्कुल हल्का कलर और बिल्कुल लो फ्लेम पे ही करना है। तो ये एक चम्मच घी बचा हुआ है, इसको हम साइड में रखेंगे। अब इसको साइड में रख के हम दूसरी कढ़ाई रख लेंगे, ड्राई कढ़ाई, जिसमें कि हमारी दाल हम रोस्ट करेंगे। गैस का फ्लेम लो करके हमें दाल को इस तरह से रोस्ट करना है कि इसका सारा मॉइस्चर ख़त्म हो जाए और दाल बिल्कुल रूखी रूखी अलग अलग सी हो जाए। देख रहे हैं दाल इस तरह से भूनने से ना एकदम फ्लफ़ी हो जाएगी, एक एक दाना अलग हो जाना चाहिए। छू के देखिएगा बिल्कुल ड्राई दाल जैसे होती है वैसे ही भूनना है और भूनने से इसका स्वाद और टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो थोड़ी देर हम इसे ठंडा करके बिल्कुल फाइन पाउडर बना लेंगे, हल्का बिल्कुल हल्का दरदरा सा रहेगा।
तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर मूंग दाल को मिक्सर में पीस लिया है। बिल्कुल हल्की सी कसर इसमें रह जाएगी कहीं कहीं पे, बस इसी तरह से हमें इसका पाउडर तैयार करना था। अब इसको हमें क्या करना है, फिर हम वही ड्राई फ्रूट वाली कढ़ाई लिए जिसमें हमने ड्राई फ्रूट रोस्ट किया था, जो घी बचा था उसी में ही हम इसको डाल देंगे और यहाँ पर हम छः चम्मच घी और डालेंगे और इसको अच्छे से हमें दो से तीन मिनट मीडियम से लो फ्लेम पर इसे भूनना है, चलाते हुए कि इसका इक्वली कलर आए। और हलवाई जैसा टेक्सचर और टेस्ट देने के लिए जो हलवाई इसमें सीक्रेट यूज़ करते हैं, तो यहाँ पर मैंने डेढ़ चम्मच करीब, डेढ़ से दो चम्मच करीब मैंने सूजी ली है। सूजी आप एक चम्मच भी रख सकते हो और यहाँ पर मैं देख सकते हो इस चम्मच से ये पूरा गाढ़ा घी है, तो मैं यहाँ पर एक छः चम्मच घी का यूज़ कर रही हूँ। जो हमने घी एक कटोरी ली है वो पूरा घी इसमें यूज़ होगा। तो यहाँ पर मैं इस तरह से डालूँगी और इसको इतनी देर तक भूनना है कि जब इसमें से मूंग दाल की खुशबू आने लगे और घी को वो रिलीज़ करने लगे, छोड़ने लगे, जब भूनते भूनते इसमें घी रिलीज़ होने लगेगा तब तक हमें इसे भूनना है। समझिए आधी कटोरी मैंने यहाँ पे घी डाल लिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स करते हुए हमें बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे अच्छे से भूनते रहना है, छोड़ना नहीं है। यहाँ पे हाथ की ही सारी मेहनत है और अच्छे से इसे भूनना है। इसमें अच्छी सी खुशबू आने लगे। दाल जितनी अच्छी फ्रेंड्स भुनेगी उतना ही अच्छा इस हलवे का टेस्ट आएगा और बहुत ही टेस्टी ये हलवा बनता है, हर किसी को पसंद आता है, जिसे नहीं भी पसंद होगा फ्रेंड्स तो एक बार इस तरह से हलवा ज़रूर बना के देखिएगा, सबको बहुत पसंद आएगा। दूध के साथ ये बहुत अच्छा लगता है, गर्मा गर्म दूध हो, गर्मा गर्म मूंग दाल का हलवा हो, तो इस तरह से इसे हमें भूनते रहना है। इसका टेस्ट और फ्लेवर तभी निकल कर आएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी दाल को भूनते हुए हो गए हैं दो से तीन मिनट और इसका कलर भी चेंज हो गया है हल्का सा और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आया। यहाँ पर हम एक चम्मच से दो चम्मच घी और डाल लेंगे। अगर पिघला हुआ घी है तो जो चम्मच से मैं डाल रही हूँ उसका आप डबल डालिएगा, क्योंकि ये पूरा क्या कहते हैं, गाढ़ा घी है। तो इतना ही घी आप एक चम्मच से नापोगे तो एक चम्मच होगा और इससे ये दो चम्मच होगा। तो इस हिसाब से आप घी डालिएगा। और आप देख सकते हो मूंग दाल जो है वो कि घी रिलीज़ कर दिया है, बिल्कुल गाढ़ा गाढ़ा सा होने लगा है, गीला गीला सा। तो लग रहा है ना कि मतलब इसमें हमने कुछ डाल के पानी इसको गीला किया है, ये घी से ही पूरा इस तरह से जब घी इसमें अब्जॉर्ब होके फिर अच्छे से भुनाई होती है ना तो घी छोड़ने लगता है और फिर इस तरह से ये दिखने लगता है। तो यहाँ पर अब हम जो एक कप दूध लिए थे वो दूध डाल देंगे और एक कटोरी पानी और डालेंगे। तो आप जिस क्वांटिटी में लेंगे उस क्वांटिटी के हिसाब से इसमें डालिएगा। तो यहाँ पर मैंने एक कप दूध डाल दिया है, बड़ा कप है, गिलास से डेढ़ गिलास दूध है ये, और एक कटोरी मतलब आधी गिलास से ज़्यादा थोड़ा सा पानी है। अब इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है कि इसके सारे लम्स ख़त्म हो जाएं और बहुत ही अच्छे से ये अभी लाइट कलर है, फिर डार्क कलर सा दिखने लगेगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स अब इसको हमें भूनते जाना है दूध और पानी को हलवे ने एब्जॉर्ब कर लिया है और इसको अच्छे से हमें भूनते जाना है। और भूनते भूनते जो साइड का भी है उसे भी हमें निकालते जाना है और बीच में लाके उसका पोर्शन भूनता है। तो जितना अच्छा भुनेगा उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा। कलर के लिए यहाँ पर हम डाल रहे हैं चीनी। चीनी जब कैरमाइज होगी और जब पिघलेगी और चीनी की जब खूब अच्छे से भुनाई होगी फ्रेंड्स तो उसका अपना कलर छोड़ेगी और बहुत ही अच्छा कलर आएगा। चीनी फ्रेंड्स अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, टेस्ट जैसा आपको पसंद हो। तो चीनी को अच्छे से भून लेना है फ्रेंड्स और यहाँ पर आप दूध में चाहें तो अच्छे कलर के लिए केसर के एक चुटकी धागे डाल दें, जिससे कि केसर का कलर येलो सा इसमें आएगा तो और अच्छा कलर आएगा। और चीनी देखिए आपकी पिघलने लगी है और ये देखिए कितनी अच्छे से पिघल गई है, कलर कितना अच्छा लग रहा है। अब इसे हमें भूनते जाना है, खूब अच्छे से भूनना है। बीच बीच में फ्रेंड्स जो हमने घी लिया है वो भी हम साइड साइड से डालते जाएँगे, क्योंकि हमारा हलवा बिल्कुल फ्लफ़ी सा बने, चिपके ना, इसलिए हमें इसी तरह से यूज़ करना है। अगर आप नॉन स्टिक में बना रहे हैं तो थोड़ा घी कम भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आप स्टील और या अल्मीनियम की कढ़ाई या बर्तन में बना रहे हैं तो थोड़ा घी मतलब साइड में एक एक चम्मच डालते जाइएगा, जिससे कि ये चिपकेगा नहीं और ईज़िली निकल जाएगा और टेस्ट टेस्टी हलवा उस समय भी बनेगा जब आप उसमें भी बनाएँगे। तो इस तरह से इसको अच्छे से मिक्स करते जाना है और भूनते जाना है, इक्वली चलाते जाना है, जिससे कि इसका कलर और टेस्ट बहुत अच्छा आए। जब हमारा हलवा अच्छे से भुन जाएगा फ्रेंड्स तो डो की जैसे एक जगह इकट्ठा होने लगेगा और घी रिलीज़ कर देगा। तो फ्रेंड्स इस तरह भूनते हुए आपको 15 से 20 मिनट लग जाएँगे इस हलवे को बनाते हुए। और आप साइड से देख सकते हो हमारे हलवे ने घी रिलीज़ कर दिया है। और पूरा अगर मैं ना दिखा पाऊँ घी डालते हुए तो आपको भी याद रखना है कि जब आप हलवा बनाएं तो जो कटोरी से हमने मेजरमेंट बताया है, जितना मूंग दाल उतना ही घी आपको लेना है और बीच-बीच में आपको भूनते समय इसे डालते जाना है। और देख सकते हो आप कि घी ये रिलीज़ करने लगा है किनारे से और हलवा मेरे अच्छे से भून कर रेडी हो गया है, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। और यहाँ पर मैं आधे चम्मच इलायची पाउडर डाल दूँगी। आपके पसंद का हो तो ये इलायची पाउडर डालिएगा, नहीं तो आप इसे छोड़ भी सकते हैं, क्योंकि मूंग दाल के जो हलवे की खुशबू और देसी घी की खुशबू होती है वही बहुत होती है। मगर फ्लेवर के और बढ़ाने के लिए आप शायद चाहें तो इलायची पाउडर डाल सकते हैं। अब इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना। हमारा हलवा बनकर रेडी हो गया है। और जो मैंने ड्राई फ्रूट्स रोस्ट किए थे वो यहाँ पे मैं डाल दूँगी। ड्राई फ्रूट भी अपने पसंद से आप कम ज़्यादा भी कर सकते हो और इसके बगैर भी बना सकते हो। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेना और इसको सर्व कर लेना है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स हमारे मूंग दाल का हलवा बिल्कुल रेडी हो गया और कितना अच्छा इसने घी रिलीज़ किया है। गर्मा गर्म ये हलवा खाने पर इतना मज़ा आता है। ठंड के समय इस हलवे का जब खाने के साथ खाओ या कुछ मीठा खाने का मन है तो आप इसे खाएँगे, बहुत पसंद आएगा। और ड्राई फ्रूट से मैं उस पर से गार्निश कर दूँगी। अगर कि मूंग दाल के हलवे की ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं या फ़र्स्ट टाइम विजिट किया है फ्रेंड्स तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और जो फ्रेंड्स मेरी वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो उन सबको मैं तहे दिल से शुक्रिया कहती हूँ। बस इस तरह से अपना सपोर्ट मुझे बनाए रखिएगा मेरे चैनल पे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लास्ट तक देखना ना भूलें फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हो बिल्कुल दानेदार ये हलवा बनकर रेडी हुआ है। और अपनी फ्रेंड्स फैमिली के साथ सोशल मीडिया पे मेरे चैनल को, मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में। Thanks for watching this video. Bye bye friends.